Hello everyone, आज हम देखेंगे कि हम किसी भी square, किसी भी number का square root कैसे 2 second में निकाल सकता है, जैसे कि हम लोग को निकालना है 576 का square root, तो उसके लिए पहले हमें 10 numbers, 10 numbers का square और उसका unit digit याद करना पड़ेगा, जैसे कि 1 का square है 1 और उसका unit digit है 1, similarly 5 का square है 25 और उसका unit digit है 5, similarly 10 का square है 100 और उसका unit digit है 0, तो हमें ये 10 numbers याद करने पड़ेंगे, तो अब देखते हैं कि हम 576 का square हम कैसे निकालेंगे, सबसे पहले इसका unit digit देख लिए 6, अब 6 हम देखते हैं, 6 हमारा इसमें कहाँ पर आ रहा है, 6 हम देखेंगे एक यहाँ पर आ रहा है unit digit में और एक यहाँ पर आ रहा है, means उसके corresponding number हमारा 4 है और 6 के corresponding number हमारा 6 है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे 4 and 6, तो यहाँ पर 4 और 6 में से कोई भी एक number आ सकता है, और हम इन दो numbers को cross कर देखेंगे, फिर हम देखेंगे 5 को, 5 हम देखेंगे 5 यहाँ पर square में कहाँ पर आ रहा है, 4 और 9 के बीच में आ रहा है और हम छोटा number लेंगे 4 और उसके corresponding number हम लेंगे 2, तो हम यहाँ लिखेंगे 2, अब हमें चेक करने कि 4 और 6 में से कौन सा number आएगा, तो उसको चेक करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस number को लिखेंगे 2, फिर multiply करेंगे, same number 2 plus 1, देखेंगे 6, ठीके, अगर ये number 5, अगर 6 से छोटा है, तो हम छोटा number लेंगे, तो result क्या होगा, 24, अगर इनकेस अगर ये number 6 से बड़ा होता तो हम बड़ा number लेते, जैसे कि हम एक दूसरा example लेते है, 676, इसका आपको square root निकालना है, ठीके, तो हम देखेंगे 6, 6 इन सीरीज में कहाँ पर आ रहा है, वही, यहाँ 4 के corresponding और 6 के corresponding, तो यहाँ पर क्या होगा, एदर 4 और 6, फिर इन दो नंबर को cross कर देंगे, फिर देखेंगे, 6, 6 वही 4 और 9 के बीच में आ रहा है, और छोटा number 2 है, तो हम यहाँ लिखेंगे 2, ठीके, तो फिर उसके बाद, हम वैसे ही check करेंगे, 2 into 2 plus 1, वो, that is equal to 6, अब 6, इस नंबर के बराबर है, बराबर और बड़ा होगा तो हम बड़ा number लेंगे, तो result over 26, तो ऐसे हम किसी भी number का square निकाल सकते हैं,